सुब्रमण्य भारती राश्ट्रिय चेतना के नायक थे सुब्रमण्य भारती शब्दों के अद्भुत शिल्पी गुलाम हिंदुस्तान में जलाई आजादी की मशान सिर्फ ग्यारह साल की उम्र में मिला भारती का खिताब ग्यारह दिसंबर 1882 को तमिलनाडु के एट्टाय पुरम में हुआ था जन बनारस में हिंदी और संस्कृत का अध्यान तमिल समाचार पत्र सुदेश मित्रन में पत्रकारिता कविताओं के जरिये लोगों में लोकप्रियता की मिसाल पैम की पॉंडिचेडी में रहकर आजादी की लड़ाई में करांतिकारियों के साथ कई बार गए जेल 12 सितंबर 1921 को भारत के इस महान सपूत ने हमेशा के लिए हमसे विदाई ली हुआ हुआ हुआ